हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल लिमिजिनेट परोगे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वेन डाइगरम की एंटी यूजिस नेट लोजिकल रिजिनिंग के अंदर ये टोपिक हमारे लिए बहुत ज् समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है एक तो इसमें जैसे कि मैथमेटिकल डाइप से कोशन आता है दूसरा इसकी डैफिनेशन से रिलेटर कोशन आता है तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और दिहान से देखना ताकि यह आपको टोपिक अच्छे से समझ में आस वेयक्त करना है रीप्रेशन्ट करना है उसके लिए हम कुछ जामिति आकरति जो मैटरिकल लिए उसके लिए हम कुछ जमेटरिकल आकरती बनाते तो इसको प्या कहते हैं से कि हでも अब दो संख्याव या अक्सों के माध्यम से किसी विशेस वर्ग के अंतरजत आने वाली वस्तो या संख्याव को ग्यात करना अब यह देखिए इसमें यहां पर डायक्राम बनाया हुआ कि पी के अंदर कितना हिस्सा आता है आर के अंदर कितना हिस्सा आता है यह सभी जानने के लिए भी हम वेन डायक्राम का उपयोग करते हैं ठीक है और एक कोर्स तीसरे टाइप का हमारा कोश्चन आता है वो आता है हमारा कथन से रिलेटिड आता है इनकी डैफिनिशन से रिले चिहनित करते हैं किसी चीज़ को वे नारेक निरूपाधिक न्याय वाके की वैदता प्रेक्शन के स्रवाधिक प्रतेक्स वी दियें देखिए ये सारी के सारी चीज़े मैं आपको अभी इंग्रिश में भी दिखाने वाना हूं तो आपको निश्चिंध हो की वीडियो देख वे नारेक होता क्या है उससे हमें क्या क्या इंफॉर्मिशन मिलती है देखिए नमर एक वे नारेक हमारी समझ को बढ़ाता है वे नारेक संकेत पधती का सपष्ट तरीका है वे नारेक इस क्लियर मैथर आओ नोटेशन वे डाइगरम अभी कत्रों और स्रेणियों को परदर को परे रिप्रेजेंट करता है यह संकेतन की सपष्ट पधती उपलब्द कर सकता है इट कें प्रवाइड कलियर मैथर आओ नोटेशन इसे हम कलियर देख सकते कि क्या चीजह कैसे है कलियर एकदम अच्छे से पता चल जाता है यह वैधता प्रिक्षल की प्रत्यक्स पधती की उपलब्द करा सकता है इट कें प्रवाइड दर डायाट मैथल ओफ टेस्टिंग दा वैलेडिटी वैलेडिटी को टेस्ट करने का एक यह बहुत ही अच्छा माध्यम प्रवाइड करा सकता है सवाके समंधी न्याहिक अकार के प्राथमिक अनुमानों की वैधता का प्रत इसके दर क्या होता कि हमारे कथन अभी कथन जो होते हैं इंफ्रेंस प्रिमाइस होते हैं उनको हम अच्छे तरीके से इसमें रिप्रेजेंट कर सकते हैं उनकी वैलेडिटी को हम जांच सकते हैं यह हम आगे और करेंगे जैसे प्रैक्टिकली हम आपको करके दिखाएंगे क किस तरह से हम इसमें वैलिड करते हैं किसी चीज़ को वैलिडिटी कैसे जांसते हैं वेन और एक चिन तांकन की सपर्श्विधी है वेन डायग्राम इस क्लियर मेथड़ ऑफ नोटेशन यह चीज़ हमने ऊपर कर ली अब देखिए अगला पॉइंट करते हैं हम इसके अंदर वेन आरेक निपाधिक न्यायवाके के वेदता प्रिक्षन की सरवाधिक प्रतेक्स वीधी है इसका मतलग है वेन डायग्राम इस दा मोट डायेक्ट मैथर ऑफ टेस्टिंग वैलेडिटी ओफ कैटीगोरिकल सिलोलिज्यम को जांसने की यह बहुती सरवाधिक वीधी है और उसके बाद में हम और देखते हैं वेन आरेक में निरू पाधाक न्यायवाके के प्रिक्षन के लिए तीन अभी व्यापक वर्त बनाए जाते हैं देखे हिंदी में थोड़ी सी आपको मुश्किल हो सकती है इसलिए हमने आप एक इंगलिस में भी आपको दिया है इन वेन ड तीन तीन इसके अंदर सरकल बनाते हैं इस तरह से और यह हमने आपको करवाया था और वेन तरकों को आलेखे उसे प्रदर्सित करता है वेन क्या है वो जो भी हम आर्ग्यूमेंट देते हैं उनको डाइंगराम के तरूर रिप्रेजेंट करने की कोशिस करता है ग्राफिकली रिप्रेजेंट करता है वेन डाइंगराम रिप्रेजेंट दा आल्ग्यूमेंट ग्राफिकली इसमें हम ग्राफ के जरीए जो भी हमारे तरक है उनको समझाने की कोशिस करते हैं सबसे पहले तो दोस्तों यह सारे के सारे पॉइंट जो आप याद कर लेना क्योंकि इन में स कि क्या बात सहीं नहीं है यह वैद या अवैद हो सकता है यह हमारी गलत बात है इसे हम वैलिड या इन मेलिड नहीं कह सकते हैं वैलिड या इन मेलिड नहीं कह सकते हैं लेकि यह कह कि वैलिड या अवैद नहीं हो सकता इन मेलिड अब इससे रिलेटिड हम कुछ क्या है गलत है यह वैड假 हो सकता है तो यह इसके संबद्ध भी था हैं कोई अगर म прин Mercatus वेले हो सकता है वें डायाग्राम न Yakु यह वात उसकी गलत है क्योंकि इसले हम किसी और चीज की जांत ह हैं वो क्या है कि वो हमें केवल इनफॉर्मेशन देता किसी चीज के बारे में वो वैलिड है इनवैलिड है वो हमें खुद डिसाइड करना होता किसी चीज के बारे में तो यह क्या है कि नहीं तो वैद होता नहीं एवैद होता इसमें निर्पेक्स नियाए वाक्य कि मानक कड़ कि आई है ना कि इसमें कितने डाय ग्राम अंते यहां पर इनोंने क्या का है टू डाय ग्राम की इनोंने बात की है तो दो नहीं बनेंगे इसके अंदर तीन सर्कल बनाए जाते हैं ठीक है यह मैं उमेद करता हूं आपको समझ में आया कोगा और इससे जो कोशन है कोशन में आपको दिखाता हूं इसका एक कोश्टि आ पको दिखाता हूं यह हमारा आया हुआ है पहले आया हुआ था यह देखी जैसे कोशन में 26 सम देखते हैं 14 फ्लोविंग कोड गिवन विडों कंटेन उनली दक क्रेक्ट इस्टेमेंट यानि क कौन सा correct statement दे रहा है हमारे वेंड डाइग्राम से related यह देखे वेंड डाइग्राम is a clear notation clear method of notation यह चीज़ बिलकुल चाहिए हम पढ़े के आए हैं अब इसमें हम नमबर तीन पर बात करते हैं इन वेंड डाइग्राम method of premises and the conclusion of a categorical knowledge of years डाइग्राम डाइग्राम अब यह कहरा कि conclusion भी उसके इंदर हम डाइग्राम करते हैं उसमें graphically बताते हैं नहीं conclusion उसमें नहीं conclusion तो हमें निकालना होता है कि क्या सही है क्या गलता है निसकर्स हमें निकालना होता है वो प्रजेंट नहीं करता है वो हमें find out करना पड़ता है क्या गलता है क्या सही है अब नमबर इसको एक time के लिए छोड़ देते हैं ठीक है एक time के लिए छोड़ देते हैं अब नमबर चार्ट देते हैं इन वेंड डाइग्राम method the three overlapping circle are draft for testing a category लिए अब यह बात हमने उपर की थी कि वें डाइग्राम के अंदर तीन circle बनाए जाते हैं तो यह इसकी बात बिल्कुल right है तो हमारी कौन-कौन सी बात सही होगी नमबर एक दो और चार एक दो चार हम देखते हैं किसके अंदर है एक दो चार हमारा इसके अंदर आ रहा है option number B में इसका answer दिया हुआ है तो यह हमारा option number B है वो right हो जाएगा तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं और UGC network हमारे कतन अभी कतन से related और इनकी definition से related काफी question आए हैं तो आप यह सभी कर लेना मैं आपको बार बार कह रहा हूँ यह जितने भी points है इन सभी points क आप लिख लेना चाहिए कुछ भी कर लेना अच्छे से इनको ध्यान में रख लेना और आगे हम बात करते कि आगे वेन डाइगराम से related और किस तरह की question आते हैं उससे पहले हम थोड़ा सा और वेन डाइगराम के बारे में समझ लेते हैं यह देखिए इसमें यहां पर समाहित है लेकिन मिला जुला नहीं है ठीक है मिला जुला हुआ नहीं है आगे हम बात करके नमबर बी पर बात करते हैं दिया गया आरेक यह दर साता कि कोई भी वर्व एक दुछरे में पूरी तरह समाहित है नहीं है लेकिन दोनों में कुछ समान सज़स्य है अब देखिए आरेक यह तर साहता कि कोई दिसे समान नहीं है, अब यह कोई भी समानता नहीं है, 1% भी इनकी भी समानता नहीं है, और आगे हम बात करते हैं, यह देखिए, यहाँ पे एक छोटा सा हम कॉस्षिन लेके चलते हैं, इसके आपको बिलकुल रसानी से, समझ में आ जाएगा, जैस ये कोशन लेते हैं यह देखें यहाँ पर इन्होंने दिया हुए यह जो है यह हमार अंग्रेजी का सरकर्ल है यह जो सरकर्ल है हमार अंग्रेजी का क्या बताना है देखें उपरवक्त चित्तर में देखते हुए हमें यह याद हुआ कि हमें क्या-क्या information नहाँ से मिली नमर एक पर केवल अंग्रेजी पढ़ने वाले चातर कौनचे जो केवल और केवल अंग्रेजी पढ़ते हुँ कितने हैं ए बी सी यह तीन चातर हैं उसके बाद में केवल गनित पढ़ने वाले कौन है एफ यह कैवल और केवल गनित पढ़ता है उसके बाद में दोनों पढ़ने वाले कौन से डी और ए बी और जो ए है वो गनित भी पढ़ अब देखी यहां से इस तरह से हम information निकाल सकते हैं किसी भी चीज़ की और आगे हम बात करते हैं इसके अंदर जैसे यह देखे यह हमारा as a example मैंने आपको समझाने की कोशिश की है ठीक है और आगे हम बात करते हैं कोशचन लेके चलते हैं बिलकुल real कोशचन लेके चलते हैं पूरी हमारा यूजी से नेट एकजाँ के दर कॉश्चिन आया हुआ है करीब 210 के करीब ये कॉश्चिन आया हुआ है अब देखिए यहां पर भारतिय दीए होएं भारतिय ये गोला एक दो तीन चार ये क्या है भारतिय उसके बाद में वकील कौन-कौन से है दो, तीन, छे, साथ उसके बाद में अध्यापक कुन शे है? पांच, छे, तीन, चार ठीक है? यह हमने वेर डाइराम देखा इस से रिलेटेड अब हम कोश्चन करने की कोशिस करते हैं नमर एक पे कौन सी संक्या भारतिय अध्यापकों को दर्शाती है जो वकील भी है यानि कि जो क्या है? भारतिय भी होने चाहिए अध्यापक भी होने चाहिए और वकील भी होने चाहिए तीनों क्वालिटी उसके अंदर होनी चाहिए अब देखिए भारतिय जो यह तीन है तीन क्या है? हमारा भारतिय है ठीक है तीन क्या है हमारा वकील भी है और तीन क्या है हमारा अध्यापक भी है तो तीन इसके इंदर वाइट अंसर क्या जाएगा हमारा ऑप्सन नमर भी हमारा वाइट अंसर आ जाएगा थरी के है वो भारती भी है अध्यापक भी है और वकील भी है ठीक है तो इस तरह से अंसर निकाल सकते हैं शरे मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा अगर आपको कोई प्रोब्रम हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं और अगर आपको यह नौट से चाहिए तो दोस्तों आप हमारी एप निमी जी नेट जुरूर डाउलोड करना लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाया या फिर आप प्रे स्टोर पे जाते भी सर्च कर सकते हैं निमी जी नेट आगे हम बात करते हैं एक और कोशन लेके चलते हैं यहां पे यूथ है एक दो पांच चाहरी है हमारी यूथ है उसके बाद में पढ़े लि यूआओ को देखे ऐसे यूआओ को दर्शात है जिनके पास रोजगार तो है पर सिक्सित नहीं है यानि कि हमें क्या फाइंड आउट करना है यूवा फाइंड आउट करने है और रोजगार यूवा ऐसे यूवा जिनके पास रोजगार है लेकिन सिक्सित नहीं है सबसे प common conscience जो यूथ भी है और जिनके पास रोजगार भी है तो ये देखिए इसके अंदर दो चीज़े आते हैं एक तो हमारा आता है चार ये देखे चार जो है वो रोजगार भी है और यूथ भी है और पांच देखिए पांच भी हमारा ऐसा ही है लेकिन यहां पे इन्होंने क्या क लिखा भी है और ये इसके पास रोजगार भी है तो ये तीनों की तीनों चीज़े इसके अंदर है लेकिन इन्होंने क्या का है कि सिक्सित नहीं है सिक्सित नहीं होना चाहिए तो ये जो चार है ना ये देखिए चार नमर का जो है उसके ये क्या है यूथ है और रोजगार बट ये क्या है, सिक्सित नहीं है, पढ़ा लिखा नहीं है, तो इसका right answer क्या जाएगा? केवल 4, only 4 इसका right answer आजाएगा, जो युवा है और रोजगा है, बट पढ़ा लिखावा नहीं है, तो दोस्तो इस तरह से आप بالकुल असानी से question कर छकते हैं, इस तरह के काफी question आप करके देखें आप बिल्कुल असानी से आपको मिल जाएंगे और दोस्तों हमने पेड़ कोर्स में एक और बहुत बढ़िया चीज की विए क्या किवा हुए है दो हजार बारा से लेकर दो हजार बीस तक अभी तक जितने भी शिफ्ट के कोशन पेपर हुए है उनके हमने टॉपिक वाइस कोशन अलग रखी है जैसे कि आज तक लोचिकल एडिजिनिंग के जितने भी कोशन आए हैं वो सारे के सारे हमने अलग करके रिसर्च के अलग करके टीचिंग के अलग करके इस तरह से आपको बिल्कुल असानी से पता चल जाता है कि कौन से कोशन बार बार रिपीट हो रही है और आप बिल्कुल असानी से अपना नेट और जियाफ क्वालिफाई कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप चाहिए तो हमारा पेड कोर्स भी जोइन कर सकते हैं और लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा और या पिर आप हमारी इसमें नमर एक जो है इसमें उद्धान पुरुस और मामा लेकर चलते हैं अब देखिए पुरुस जो है यह हमने उपर का जो गोला है वो पुरुस ले लिया अंदर का ले लिया हमने मामा ले लिया अब देखिए जो मामा है वो पुरुस होगा ही होगा ठीक है मामा किसके अंदर है पुर्स के अंदर है मामा जो है वो हमेशा पुर्स होगा ही होगा लेकिन जो पुर्स है वो जरूरी नहीं है कि मामा हो ठीक है क्योंकि पुर्स है वो चाचा भी हो सकता है दादा भी हो सकता है हो सकता है कि उसकी कोई बहन ना वो मामा होई ना ठीक है लेकिन जो मामा ना वो हमेशा पूर्स होगा तो ये है एक जो गोला है दूसरे के अंदर किस तरह से समाहित होता है उसे इस तरह से हम करेंगे आगे नमबर दो पे हम बात करते हैं इसी के अंदर अगर हम पूर्स और वकील की हम बात करें ठीक है अब देखिए ये हमने पूर्स ले लिया और ये हमने वकील ले लिया ये क्या है आंसिक रूप से संबंदित है ठीक है और ये क्या था हमारा पूर्णत संबंदित पूर्ण रूप से संबंदित ये जो माम है ना ये पूर्ण रूप से पूरुस है अब ये आंसिक रूप से संबंदित हम किस तरह से कहेंगे अब जो वकील अवकील लेडिस भी तो हो सकती है न तो सारे की सारे जो वकील अवो पुरुस हो ये कोई जिनूरी नहीं है हाँ कुछ जो वकील है वो पूरुस हो सकते हैं यह जो हमारा पॉर्शन है वो क्या हो गया कुछ पूरुस वकील है तो यह क्या हो गया आंसिक रूप से सम्बंधित हो ठीक है अब हम आगे बात करते हैं पूर्ण पूर्ण रूप से ए सम्बंधित हो अब देखिए अब इसमे के वैवसाय अलग-अलग है दोनों की जो क्वालिटी है वो बिल्कुल अलग-अलग है तो यहां पर हम क्या कहेंगे कि यह पूर्णत है एह सम्मंदित इनको हम बोलेगे क्योंकि इनकी जो क्वालिटी है वो बिल्कुल अलग-अलग है आगे हम बात करते हैं तीन समुच्यों क होगा अब देखे सबसे पहले हमने लिया सेकंड लिया सेकंड के है सेकंड मिनट के अंदर आता है ठीक है मिनट किसके अंदर आता है घंटे के अंदर आता है और यह हमने क्या ले लिया अब देखिए जो घंटा है घंटा है घंटे के अंदर क्या आएगा मिनट भी आएगा ठ जो second है ना second को minute के अंदर विंकांट करेंगे और घंटे के अंदर भी कांट करेंगे ठीक है लेकिन घंटा सब्सक्राइब है हमारा one hour सब्सक्राइब हो second के अंदर नहीं आ सकता ठीक है क्या है कि जो second है वो गंटे के अंदर आ सकती है, तो इस तरह से भी इसको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं, इसके अलाबा एक और आगे हैं, और भी हैं, वो भी हम देखते हैं, तीन समुच्चे के वीच में और क्या-क्या संब्द हो सकते हैं, देखें, ये चीज़ तो हमने कर ली थी, यहाँ प पूर्णत सम्बंदित हो पर तु दोनों समुचे एक दूसरे से पूर्णत ऐस सम्बंदित हो यानि कि दो चीजे हैं वो तीसरी के अंदर इंकलूड हो सकती है लेकिन वो आपस में अलग अलग होगी अब इसका बहुत ही बढ़िया एक्जामपल देखे चलते हैं जैसे हमने एक ले दिया मेज एक ले लिक कुर्शी ठीक है और यह दोनों की दोनों क्या है यह दोनों की दोनों क्या है हमारी फर्नीचर के अंदर इंक कर्शी आहिए तो यह इस सरकल के अंदर इंक्लोड होगी फर interfere के अंदर इंक्लोड होगी लेकिन 躯ो मेज है मेज अलग चीज होती है और कुर्षी है फो अलग चीज होती है उनकी चक्षरव अलग होती है okay तो यहाँ अलगलग हो गई आगे हम बात करते हैं नमबर तीन पर किस तरह का इनका स्टर्चर हो सकता है तीन सरकल के अंदर जब दो समुच्चे एक समुच्चे से पूर्णत संबंधित हो और दोनों में कुछ आंसिक रूप से रिलेसिंशिप हो कुछ समानता हो अब ये देखे हमने यह सिस्तरी ली naw लेए बहन ले ठीक है अब देखी है यह अई हमने स्रो के अंदर क्या लिया इसके अंदर एखो होमने लेडीस का लिया उसके बात Darren कि पासमें यह इसीरिक के आफिक हम अइरे बहन जाए झाभी यह ये किस के अंदर आती है यह लेडीस के ली lobा चाप प्यआ कि कैसी डी ओ? वो लेडिस के अंदर आएगी. इसे प्लीके से बेहन, बेहन भी हमारे इस तरीके अंदर आएगी. अब ये देखिए, ये दोनों मिले जुने हुए कैसे हैं, एक जो माह ए Carolina, वो बेहन भी हो सकती है. और जो बेहन ना? वो माह भी हो सकती है. ठीक है तो इनके अंदर कुछ समानता यहां पर हम मान सकते हैं इनके अंदर कुछ रिलेशन्सी पर हो सकता है ठीक है तो इस तरह से इसको हम समझेंगे और आगे हम देखते हैं आगे किस तरह से हमारे हैं आगे हमारे की यह देखिए एक समुच्चे, दूसरे समुच्चे से पूरत सम्मदित हो तथा तीसरा समुच्चे, दोनो समुच्चे से आंसिक रूप से सम्मदित हो सकता है इसका एक ओल भी बन सकता है इसका डाइगराम क्या बन सकता है और ये सबी डाइगराम आपको समझने क्यों जरूरी है क्योंकि यूजिस इनैट में काफी डाइगराम आपको बनाने पड़ेंगे आपको कोशिन करने के लिए ठीक है तो इन सबी को आप एक बार देख लिजी जल्दी जल्दी और अच्छे से समझे इनको देखें ये हमने ले लिया खिलाडी किर्केट के खिलाडी और विवाहित अब ये देखिए ये जो सरकल है हमने ये ले लिया खिलाडी का ले लिया और ये ले लिया हमने किर्केट अब देखें किर्केट के जितने भी लोग हैं किर्केट खिलने वाले वो क्या होंगे खिलाडी होंगे ही हों सकते हैं यानि कि आंसिक रूप से हो सकते हैं यह कोई जरूरी नहीं है कि जितने विवाहित लोग हो सारे सारे खिलाड़ी यह कोई जरूरी नहीं है इसलिए हमने कुछ हिसा साइड में लख दिया इसी तरीके से जितने भी विवाहित लोग हो किर्केटर हो यह कोई जरूरी न सब्सक्राइब करते हैं कि एक समुच्चे दूसरे समुच्चे से संबंदित हो तथा दूसरा समुच्चे तीसरे से कोई relationship ना हो अब देखिए जो डॉक्टर है वो पुरुस हो सकता है और इंजीनियर है वो भी पुरुस हो सकता है लेकि यहां पर यह देखिए यह दोनों गोले हैं इंजीनियर और डॉक्टर के यह जो दोनों गोले है यह बिलकुल अलग है क्योंकि इनकी जो quality है वो बिलकुल अलग है लेकि डॉक्टर पुरुस भी हो सकता है और इंजीनियर है वो भी पुरुस हो सकता है ठीक है यानि कि यह जो दोनों गोले यह गोला और यह ग समझने आ रहा होगा और तीसरा एक और हमारा बंदा है तीनों के तीनों समुचे एक दूसरे से आंसिक रूप से समंदित हो सकते हैं तीनों के अंदर कुछ रिलेसंसीप हो सकता है आंसिक रूप से अब देखे पुरुस वकील लेखक हमने ये बात की है अब देखे जो पुरस भी हो सकते हैं और वकील भी हो सकते हैं वकील जो पुरस भी हो सकता है और लेखक भी हो सकता है ठीक है तो यह देखिए तीनों के तीनों चीजे हमारी कौमन आ रही है यहां पर ठीक है तो यह हमारे क्या होगा कि तीनों जो सर्कल है वो आंसिक रूप से कुछ ना कुछ मिले हुए हैं तो इस तरह से आपको इसको आप इसे समझ सकते हैं आगे हम देखते हैं कि आगे हमारे पास दो और सरकल हैं उनको और समझने की कोशिश करते हैं हम दो तिन और हैं हमारे यह देखिए तिन समझ्चों के बीच में और क्या-क्या समंध हो सकते हैं थोड़ा इसको जो माउट कर लिता हूँ, हाँ जी, ये देखे, दो समुझे एक दूसरे से आंसे क्रोल से सम्मंदित हो, तथा तीसरा इन दोनों समुझे से पूर्णत सम्मंदित हो, अब देखे, इसके इंदर क्या है, हमने कुत्ते के बच्चे जानवर के बच्चे ले लिए, अब ये जो स हमारा क्या आगया, हमारा कौमन आ गएंगे, बीच में, उसके बाद में हम कुत्ते के बच्चे, कुत्ते के बच्चे क्या, ये देखे, ये जो है हमारे कुत्ते के बच्चे, कुत्ते क्या होंगे, वो कुत्ते तो होंगे ही होंगे, परसमें वो जानवर के बच्चे भी कहल तो ये क्या है, ये दोनों के अंदर पूर्ण रूप से समाहित है, तो इसका अब इस तरह से समझ सकते हैं, आगे एक ओर देखते हैं, उधार नम्बर आठ, दो समुचे एक दूसरे से पूर्ण तरह समबंदित हो, तथा तीसरा उन दोनों समुचे से आंसिक रूप से आप देखें, ये दोनों के दोनों क्या है, दोनों के दोनों बिल्कुल अलग है, इस तरह अलग होती है, पूर्ण अलग होती है, बिल्कुल अलग है, लेकिन जो डॉक्टर है ना, डॉक्टर, ये जो डॉक्टर है, ये इन दोनों के बीच में common हो सकता है, ये दोनों अलग लग हो सकते हैं इस तरह से भी समझ सकते हैं और आपके आएंगे एक्जाम के अंदर डाइग्राम बनाने तो आप पहले इनको अच्छे से देख लिजिए अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें बता सकते हैं अब देखिए आगे हमारा नुवा किस तरह कल्ध हो सकता है एक स समुझे से दूसरा पूंडत है संबंदित होता था तीसरा समुझे उन दोनों से पूंडत है एक संबंदित हो अब देखिए इसके इंदर क्या है सुरिय तारा ग्रह हम लेते हैं अब देखिए जो सुरिय है यह हमारा क्या है सुरिय क्या है क्या है तारा है ठीक है जो सुरि तटो जो से विल्कुल अलग हो जाएगा। उसके बाद मैं हम बात करते हैं, दो्स समुचे एक दूसरे से आंसिक रूप से सम्मंदित हो तधा दीसरा इन दोनों से पूर्ट है, ए सम्मंधित हो। आफ़ देखें दो जो है, वह आंसिक हो सम्मंदित हो सकते हैं, तीसरा बिल् से हो सकते हैं और कुछ प्रुस वह मस्दूर हो सकते हैं ल诗ी सब्सक्राइब कीड़ना तो हैं अलग होगा तो तीनों कावर्स आहे अलग हैं, काम करने का तरीका अलग है, तो ऐसे ही हमारे सरकल हो सकते हैं, तो यह देखी ये तीन सरकल, हमने वेन डायरम बताएं कि किस किस सिचुईशन में क्या-क्या इनकी पोजिशन हो सकती हैं, कैसे यह बन सकते हैं, तो आप इन सभी को एक वार फिर से देख लिजी अगर देखना चाहे तो क्योंकि यह हमारे बहुत ज़्यादा इंपोर्टेट है आपको यूजी सिनेट एक्जाम के अंदर यह बनाने पड़ेंगे और इस से रिलेटिड जो भी कोशिशन है हम कोशिश करेंगे लाई मोग टेस्ट में आपको यह दे तो दोस्तो आज के लिए वसीतना ही थैंक यू वेरी मच और एक वार फिर से में आप सभी को बता रहा हूं कि आप हमारी एप निमीज नेट जरूर डाउनलोड कर लीजिए और आप हमारा पेड़ कोशिव जोइन कर सकते हैं तो थैंक दोस्तों